हलो दोस्तों नमस्कार स्वागत है आपके चैनल फोगया ससी रेले यूटूब चैनल पर आज के हम इस वीडियो में बहुत ही महत्पूर्ण परसनों को हल कनने वाले हैं और रेगुलर आप लोग सीरीज चल रही है आप लोग एक्जाम से पहले पहले महत्पूर्ण परसनों को करा दिया जाएगा आज का सेशन बहुत इंपॉर्ण होने वाला है जैसे कुशन नमर फरस्ट है ध्यान से पढ़िएगा सारे कुशन बहुत ही यूनीक हैं और जिनकों बहुत ही अच्छे कांसर्प्ट से बहुत ही अच्छे ट्रिक के साथ बताते हैं जिनकी महत्पीक है उनको भी आसान इसे समय में आ जाता है देखे 54 चात्रों की एक कच्छा में 24 चात दूद पीते हैं, 28 चात चाय पीते हैं और 8 चात्र कुछ भी नहीं पीते हैं चाई करने कि प्रशनों को बहुत सारे लोग मानते हैं प्रुट सारे बहुत चारी का है पहले आप सबस्क debe तो विखस जो है कितने दूद्त पीते हैं और एब कितने चाए पीतें दोड़ों पीते हैं ठीक है आपका आपकाあーis क्या है स्विये माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा आपका 6 आ जाएगा ऐसा कोई आपसन है आपका 6 दिख रहाँ आपसन नमर 20 है देखे हमें इस प्रस्ट में करना क्या था देखें यह चाववन चाथ रहें और चाथ कुछ नहीं पीते तो इस चाववन में से हम पहले माइनस आट करेंगे तो हमारा कितना आ जाएगा 46 आ जाएगा अब इन दोनों को जोड़ लेंगे 24 और 28 को जोड़ेंगे तो हमारा कितना आ जाएगा 24 और आपका जो 28 है इनको जोड़ेंगे कुछ भी नहीं पीते हैं उनको पहले टोटल छात में से माइनस कर देते हैं ठीक है और उसके बाद जो पीने वाले उनको जोड़ करके इन जो छातर बच्चे हुए हैं उनसे माइनस करेंगे आपका एंस्वर आ जाएगा इसी टाइब के प्रशनों को बहुत सारे बच्चे ब इंपॉर्टन कराया हूं आप लोग जितने लोग भी नए हैं ठीक है वो लोग पूरा प्लेइलिस्ट का लिंक नीचे दिया गया पूरा वीडियो आल देख लिजिए ठीक है जितने पूरे वीडियो हैं आप लोग देख लेंगे बहुत ही आप लोग लिह लोगा क्योंकि आपकी महत की कबर हो गया होगा आपका बेसिक भी तयार हो गया होगा लेकिन अगर आप लोग यह चीजे पढ़ लेते हैं प्रिमेस पर तो आपको बहुत फाइदा होने वाला है देखिए वहां कौन सी संख्या तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या है जो पंदरा पचीस ती का है आप लोग को कुछ नहीं करना देखिए पंदरा पचीस तीस का लेना आप देखिए मुझे पता है इसका कितना आ जाएगा एक सो पचास अब बोलेंगे एक सो पचास कैसे आएगा तो जो बड़ी वाली संख्या रहती उसका पहाड़ा पढ़ते एक ट्रिक बता रहा ह तो 150 से जो lcm आएगा तो आप देखिए lcm 15 से भी तीस से भी भाज़ित है lcm कितना आगया इन तीनों का 150 आगया अब हम आपसं की मतलेंगे जो आपशन 150-ंहों पूरी तरह भी वाजित हो जाए है तो देखेंкої हैं आपसनल स्मक्रण और 900 को 15 से वहाग करेंगे तिह मतलब 900 में खायां संपन। तो जीरो fan- tack चाम नबे आपका यह और किसी को भी वहाजित करें लीजिए एक सो पचास से पूरी तरह विभाजित नहीं होगा यह आपका तरीका हो गया अब बहुत सारे लोग जिसे रहते पंदरा पचीस और आप तीस इनका लेना चालू करते हैं जितनी देर में आप लेंगे बहुत टाइम जाएगा आप एक चीज़ याद रखें कैसे ल है जो targeting हो जाए थीक ऐखें को ऐसलिए था माई है जिसमें आप एक सवाई नहीं मानना है आपको कल्कुलेशन कम संवें यह करना है तो मतलब है आप जितना भी approach लगा सकें कैसे person को कम समय में करना है ठीक है कैसे हम कम समय में ज्यादा से ज्यादा person को attempt करें ठीक है कैसे हम अपना time management करें यह चीज़े आपको देखना है ठीक है यह चीज़े अगर आप देख लेते हैं तो आपकी महत बहुत अच्छी रहती है आप प्रैक्टिस भी करते हैं बस आपका time management नहीं रहे पाता है तो आप आप लोग कैसे होगा time management आप लोगों के practice पर डिपेंड करेंगा ठीक है आप लोग जितना ठीक है जितना प्रैक्टिस करेंगे उतना ही आप लोग ऊपर यह डिपेंड रहेगा एक चीज़ और देखिए यह आपका advance समयथ से ठीक है और एक चीज़ बताना चाहता है advance मैद की म इनने भी railway में पूछे गए प्रसने सारे मैंने कराया हुआ description में लिंक की भी दिया गया आप वहां से पढ़ लीजिए आप अगर प्रिमेस पेपर के परशनों को पढ़के जाते हैं तो आप exam को आसानी से qualify कर जाएंगे जैसे question हमारा next है एक आयत का परिमाप 24 cm है तता दो अनुपात एक या दो बेटा एक ठीक है दो बेटा एक लिखें दो अनुपात एक अगर आपका तीन गुनी बोलता है ठीक है तीन गुनी बोलता है तो तीन अनुपात एक लिख सकते हैं आपका एक चौथाई बोले ठीक है एक चौथाई बोले ठीक है अगर एक चौथा तो इस चीजे से आप कम समय में ज्यादा ज्यादा प्रश्णों को अटेम्ब कर सकते हैं अब देखे यहां बोला गया एक आयत का परिमाप है लंबाई चौडाई की दूगनी है देखें लंबाई चौडाई की दूगनी है तो मैंने क्या बोला? दो अनुपाते एक लिखो या दो बेटा एक लिखो ठीक है अब परिमाप क्या होता इसका परिमाप जो होता है तू लंबाई प्लस चौडाई मतलब टू एक्स प्लस एक्स ठीक है वह इसको एक्स लेंगे बराबर में कितना दिया गया आपका 24 ठीक है 24 दिया गया तो 2 उधर चला जाएगा तो यह आपका आजाएगा 3X ठीक है बराबर में यह 2 जाएगा उधर भाग में हो जाएगा 12 ठीक है फिर इसके बाद 3 से इसको काटेंगे 3 चुक 12 एकस बराबर आगया आपका 4 लेकिन अब लंबाई चोडाई कमान निकारीए K C Jesus देखिए यहां रखेंगे, दो पे और एक पे, तो is P यह कितना हो गए लंबाई, इसमें रखेंखे 4 गोर9, ठीक है और आपका जो चोडाई हो गया, किठना हो गया 4, अब हमारा अनुपाते एक लिख सकते हैं, तो जब भी अनुपात में रहता है, उसके साथ Xया Y लगता है, ठीक है, X या Y कोई एक EMAAN अचर जो माना जाता है, उसको लिया जाता है, ठीक है, आपका XY लेंगे, और उसके बाद इसे बोला गया परिमाब तो इसको लिख सकते हैं 2 उसके बाद क्या रहता आपका X प्लस Y मतलब 2X प्लस X ठेक है बराबर में आपका दिया गया 24 तो हमारा ये 3X बराबर 2 उधर में कड़ आता है 12 आ जाता है तो X कमान हमारा यहां से कितना आ जाता है 4 तो यही जो 4 कमान है पहले यहां रखेंगे लंबाई में तो ये लंबाई कितना आ जाएगा 8 पिन, चौड़ाई कितना 4 अब इनका जब गुणा करेंगे तो छेथफ़ क्या होता लंबाई गुणे चौड़ाई तो बतीसा जाएगा जो कि आपका अपसा नमर भी सही है देखे प्रशनों को समझे कहां पर क्या गलती करते हैं हमें पता आप लोग गलती कहां करेंगे यह दूगुनी तीगुनी में आप लोग कन्फ्यूजन में आ जाते हैं जैसे लंबाई चौड़ाई का दो गुना है तो दो अनुपात एक लिखो और जब यह अनुपात में लिखा रहता हो या तो एक समान लो या तो वाई मान लो दोनों में ठीक है और चाहे तो आप ऐसे लिख सकते लंबाई चौड़ाई का दो गुना है दो गटा एक लिख सकते थ ठीक है चलिए नेक्स सूर्सन की तरफ चलते हैं देखिए यह जो प्रशन है ठीक है यह प्रशन करने से पहले बताना चाहता हूँ अभी जैसे मैंने कुश्चन नमर फर्ष्ट करा था सेम टू ऐसा प्रशन है आप चाहेंगे तो इसको सिकेंडर में हल कर पाएंगे लेकिन इ 18 लोग अपने दाएं हाथ से लिखते हैं ठीक है 26 लोग अपने बाएं हाथ से लिखते हैं और दो अपने दोनों हाथ से लिख सकते हैं कितने लोग ऐसे हैं जो नहीं लिख सकते हैं पिछले वाले प्रशन में क्या बोला गया था कितने लोग लिख सकते हैं ठीक है इसमें ब प्रशनों को भी करा लेता हूं जो हाई लेबल करेते हैं गुरुप दोहजार अठारा में पूछे गए थे ठीक है बस आप लोग एक चीज करा करें वीडियो को सेर जरूर करा करें क्योंकि आप लोग लिए बहुत ही महत्मुन क्लास को लेकि आता हूं और बहुत ही अच्छे यहां थे 26 लोग बाएं हाथ से तो जो बाएं ठीक है आपका लेफ्ट और राइट जो दिया गया ठीक है 18 और 26 इनको पहले जोड़ लेजिए ठीक है आपका दाएं राइट और लेफ्ट ठीक है इनका जोड़ लीजिए कितना हो जाएगा आठ चाउदक चार अशिल नहीं 2, 3, 4, 44 और यह जो लिखा गया है और 2 अपने दोनों हाथों से लिख सकते हैं तो मतलब इनहीं दो को हम क्या करेंगे यह दोनों ही 50 में सामिल हो जाएंगे यह दोनों हाथों से लिख ले रहे तो तो टोटल वेक्टियों में सामिल हो जाएंगे 52 अब इसी 52 से 44 को माइनस कर दें तो कितना आ जाएगा 52 को 44 से माइनस करेंगे तो आठ आएगा आठ को यह आपसन दिख रहा है आपका आपका आपसन नमरे सही है देखे समझिएगा वहाँ पर हमने क्या किया था बाम जैसे टोटल था उसमें से माइनस किया था ठीक है और यहां पर हमने क्यों जोड़ा क्योंकि यह दोनों हाथों से लिख सकते हैं अगर यह बोला होता नहीं लिख सकते हैं तो हम माइनस करते हैं लेकिन यह बोला गया है दोनों हाथों से लिख सकते हैं समझीएगा फिन से देखें 50 बेक्त हैं ठीक है 50 बेक्त हैं और इसमें बो म Ooh N искруго मैं कि इसे लोगे हैं आपका अइसे लोग यह सबन्सक्राइब बहुत है अब कुई भी प्रेशनों को आप एक चीज समझे उसको पहले ध्यान से समझे उस वीडियो को आप वहीं पर पाउस कर दीजिए ठीक है प्रशनों को ध्यान से पढ़िए नहीं समझ में आता है तो फिर वीडियो को आप मतलब प्ले करिए फिंसे देखिए मतलब यह करिए और एक बार सिर्फ एक बार आपको प्रशन अच्छे से समझ में आए गया तो सो परसंट कहता हूँ एक जाम दे कर भी आएंगे तो आप कभी भी आप जब तक कमप्टीशन की तहरी करेंगे प्रशनों को नहीं बूल सकते हैं यह आपका तरीका होता है ठीक है ऐसे करिए ऐसे अप्रोच लगाए ताकि आप अच्छे से नमरों को कर पाएं आओ आओ आपकी प्रेक्टिस में माइने रखती है लेकिन दोस्तों में बताना चाहतों आप लोग लिए बहुत इंपॉर्टन कलाज लाता हूँ प्लीज कम से कम दो या तीन लोग जो शेयर करते हैं और बहुत सारे लोग नहीं शेयर करते हैं जितने भी लोग देखते हैं प्लीज उसकी विक्री 12% की छूर दी जाती है यह दुकानदान ने उस घड़ी को 3850 रुपे में खरीदा तो उसका लाव कितना होगा अब देखे यह प्रशन आपका बहुत इंपॉर्टन प्रशन है ठीक है इस प्रशन को समझना बहुत जरूरी है यह MRP मतलब क्या होता है इसको हम ब कि यह अनकीत मूल भी बोल सकते हैं दिखे आपकाह भी क्रें आपकरें मूल पर मिक्स प्रशन बनते हैं और मैंने बहुत सारे Amb étaient बहुत हुआ है जो लोग नए हैं उनको भी समझ में आ जाएगा मैं कैसे बताता हूं बिना कोई आपको इसा नहीं बताता हूं कि एक स्वाई मानना पर इससे आपको बहुत दिक्कत हो प्रूमेस पेपर के परशनों को मैं इतने अच्छे लेबल से करा देता हूं कि आप एक्जाम मे निकाले तो पता चल जाएगा लाव कितने कोरा तो कैसे निकारेंगे चारह जार साथ सो पचास ठीके गुड़े तो हमारा क्या करेंगे यहां पर 88 से लिखेंगे ठीक है 5 9 45 हो जाएगा का फिन कितना बच्छेगा आपका यहां 45 दो बचेगा 25 पंच पचिस इसको दो चुक को आड़ मतलब कितना पंचान निभ गुड़े 44 आप इसको गुणा कर ये 520 कितना आ जाएगा आपका ये 20 आपका टोटल आ जाएगा ये यहां पर 4188 लेकिन 4188 ये आपका क्या आया बिक्रे मुला है आप करें कितने में खरीदा था 3850 में तो आप इसको माइनस कर दीजिए बात खतम हो जाएगा 3850 से माइनस करेंगे आप से पांच जाएगा तीन फिन उसके बाद कितना बचेगा तीन तीन सो तीस ऐसा कोई आपसन दीख रहा है तो आपका आपसन नमडी सही है समझेगा बहुत सारे लोगों को नहीं समझ वायता देखे सव पे छूट देंगे कितना हो जाएगा 88 मतलब सव से हमारा कितना हो गया 88 हो गया तो यहां पर 4750 को हम क्या करेंगे पहले हम इसका क्या निकारेंगे विक्रेमूल तो कम लाने के लिए कम वाली संख्या उपर रखते हैं जीरो से जीरो कटेगा इसको पूरा काटेंगे कितना आ जाएगा आपका यहां जाएगा पंचान ने ठीक है और यहां जो लाव भुहान कैसे पता चलता है विक्रेमूल ठीक है विक्रेमूल माइनस करे मूल हम ऐसे पता करते है तो कितना है मारा आया 4580 मेंसे 3850 को माइनस करेंगे 0, 3, 11 मैं से 8 जाएगा 3, 330 आपका आपसर नमर D सही है प्रशन को समझेए क्योंकि इस पर mix question बनते हैं दोस्तो मैं बहुत कोसिस कर रहा हूँ किसी भी हर हाल में बस आप लोग इसको समझे नहीं समझ में आता है तो please आप प्रशनों को note करें या तो आप लोग इसको screenshot लेके रख ले दिन भर में एक दो बार देखेंगे आसानी से समझ में आ जाएगा आप लोग के लिए बहुत ही ऐसे प्रशनों को लेके आता रहता हूँ हमेशा लाता रहूँगा बस आप लोग अपना भी support बनाईएगा क्योंकि आप लोगों के exam से पहले पहले मैं कोसिस कर रहा हूँ कि जो important important प्रशन है जो unique है एतना नहीं कि इतने easy भी हैं उनको करा दूँ ठीक है और आप मेंसे बहुत सारे लोग अभी बोलना है कि बहुत आलसी टाइप क्या है मतलब कि वो मैं अगर homer का भी प्रशन देता हूँ तो वो उसका comment भी नहीं करते जैसे इतने लोग देखते हैं मतलब आप लोग इतने lazy होते जा रहे हैं तो आप बताए सिर्फ comment करने में क्या जाता है मैं बताए भी देता हूँ कि जैसे इसका आपसर नमर A सही है मैं ये जानने कोसिस करता हूँ कितने लोग active हैं मतलब इतना भी नहीं को स्रीफ ये type कर सकते हैं कि comment में जाकर करें इसका answer नमर A स्रीफ A करके छोड़ दें मैं यह जानने कोसिस करता हूँ कितने लोग active है और बहुत सारे लोग देखते हैं बस देखके निक बास सीधे ऐसे निकल जाते हैं ठीक है उनसे कोई मतलब नहीं class कैसी हुई कैसे नहीं हुई तो मैं यहीं चीज बताना चाहता हूँ ठीक है आप लोग जैसे मैं याज होमर का प्रस दे रहा हूँ तो देखता हूँ कितने लोग comment करते हैं जैसे कि इसका answer A है यह भी नहीं कहता हूँ मैं तुम solution करो ठीक है मैं यह भी नहीं करता हूँ तुम इसका solution मुझे बताओ कैसे कैसे लगेगा सिर्फ मैं यह कहता हूँ तो कल बहुत कम लोगों ने किया था आज फिर मैं बोलाओ comment करिएगा मुझे इससे अच्छा मिलता है खुसी मिलती कि आप लोग active हैं जितने भी लोग देखते हैं ठीक है और बहुत सारे लोग देखते हैं सीधे ऐसे निकल जाते हैं उनसे कोई मतलब नहीं रहता है तो आप ल मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए दोस्तों आप लोग धन्नवाद जाएं